Hello friends, welcome to my YouTube channel Unity Classes. मैं हूं अमरजीत और फ्रेंड्स यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं UPSSSC PET, जो कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जो प्रीलिम्स एग्जाम होने वाला है, इसके फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है वो आज है और आज जो है वो है 21 जून और 21 जून को जो है इसका फॉर्म भरने का लास्ट डेट है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बता दें कि आज का जो न्यूज़पेपर है उसमें यही बोला गया है कि आज जो है वो लास्ट डेट है, अर्थात आपको जो है आखिरी मौका है फॉर्म भरने के लिए। तो आज जो है आ, आप किसी भी तरीके से फॉर्म भर लें, नहीं तो जो है इसके आगे जो है वो डेट नहीं बढ़ेगी, क्योंकि सबसे पहले न्यूज़पेपर में जो ऑफिशियल तरीके से जो मिला है न्यूज़पेपर को, तो उसको यही मिला है कि डेट जो है वो आगे नहीं बढ़ेगी, जो कि पहली बार है। पहले ही बता दिया गया है कि डेट आगे नहीं बढ़ेगी। हालांकि हर वैकेंसी की डेट बढ़ती थी, लेकिन इसमें जो है डेट आगे नहीं बढ़ेगी। तो जो कोई भी अभी तक पेमेंट नहीं कर पाया है, अभी बहुत सारे लोग जो हैं वो पेमेंट नहीं कर पाए हैं, क्योंकि उसमें डाटा दिया है कि इतने लोग जो हैं वो रजिस्ट्रेशन तो कर लिए हैं, लेकिन पेमेंट जो है वो नहीं कर पाए हैं, क्योंकि बहुत सारे प्रॉब्लम था, साइड नहीं चल रहा था, फिर कल संडे भी था, बहुत जगह लॉकडाउन भी था, तो उसलिए जो है वो लोग फॉर्म नहीं भर पाए। तो आज जो है वो मंडे है, तो फ्रेंड्स जो कोई भी अभी तक फॉर्म नहीं भर पाया था वो फॉर्म भर ले। और आगे जो है हम आपके बारे में कुछ अच्छा डिस्कस करेंगे और न्यूज़पेपर न्यूज़पेपर जो है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक आप ज़रूर बने रहिएगा। और यहाँ पर हम बात करें कि आपको यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो यहाँ पर जो है वो लास्ट डेट हमने आपको बता दिया कि आज जो है वो 21 जून है और 21 जून को जो है वो लास्ट डेट है, इसके बाद आगे डेट जो है वो नहीं बढ़ेगी। और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात कर बात कर दें तो एग्ज़ाम पैटर्न जो है इसका है, आप जो UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, सरकारी रिजल्ट का जो सिलेबस होता है वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर कमेंट बॉक्स में व्हाट्सअप नंबर रहेगा वहाँ से आप हमसे जो है व्हाट्सअप से कर सकते हैं। और हम आपको जो है इसका सिलेबस जो है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा है, डिस्कस नहीं किया जा सकता है, तो हम आपको सिलेबस जो है पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा देंगे। और एग्ज़ाम डेट के बारे में बात करें तो जहाँ तक गवर्नमेंट का बोला गया है तो एग्ज़ाम जो है वो सितंबर में बोला गया है कि सितंबर में जो है आपका सितंबर में या तो सेकेंड वीक में या तो लास्ट वीक तक जो है सितंबर सितंबर 2021 तक जो है ये आपका एग्ज़ाम करा लिया जाएगा और उसके लगभग 15-20 दिन के बाद जो है आपका रिजल्ट दे दिया जाएगा। और टोटल वैकेंसी की बात करें हम तो टोटल वैकेंसी जो है इसमें पचास हज़ार वैकेंसी है, जिसमें लेखपाल, ग्राम विकास अधिकारी और फिर जो जो भी समूह ग की उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की वैकेंसी होती है टोटल है। और पीईटी एग्ज़ाम जो है इसको देने के बाद जो पीईटी एग्ज़ाम क्वालिफाइड होगा वही जो है वो इसके मेंस में फॉर्म भर पाएगा, तो जो नहीं एग्ज़ाम क्वालिफाइड हो पाएगा वो फॉर्म नहीं भर पाएगा। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिए, जो कोई भी नहीं भरा है उसके लिए हम तो ये कहते हैं कि जो कोई भी यूपी का है और उसकी एज 18 साल हो गई है और वो टेंथ एग्ज़ाम क्वालिफाइड हो, तो उसके लिए तो कंपलसरी है कि उसको तो है भरना ही भरना है, क्योंकि वो नहीं भरेगा तो आगे का जो कोई भी समूह ग की या घ की वैकेंसी है उसमें जो है वो फॉर्म नहीं भर पाएगा। तो ये जो है टोटल वैकेंसी के बारे में बात कर दिए। आइए अब जो है हम आपको न्यूज़पेपर आज का जो है, आज 21 जून है और 21 जून का हम आपको न्यूज़पेपर दिखा देते हैं। तो ये जो न्यूज़पेपर है ये अमर उजाला का है कि पीईटी आवेदन के लिए आखिरी मौका आज है और ये जो है आज का ही न्यूज़पेपर है 21 जून का, नहीं बढ़ेगा आखिरी समय। तो यहाँ जो है यही मेन दिया है कि नहीं बढ़ेगा आखिरी समय। और यहाँ पर हम आपको बता दें कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर डाटा है गवर्नमेंट की कि रविवार शाम तक जो है 24 लाख जो है 24 लाख रजिस्ट्रेशन तो हो गए, लेकिन पेमेंट यहाँ पर 15 लाख का ही हुआ है, तो जो कि बहुत ही बड़ी कम संख्या है। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा लोग का रजिस्ट्रेशन तो हो गया है लेकिन पेमेंट नहीं हो पाया है। तो इसीलिए जो कोई भी पेमेंट नहीं कर पाया है वो पेमेंट जल्दी से कर ले, क्योंकि अभी जो है वेबसाइट अच्छी चलेगी और लगभग लगभग दोपहर के बाद जो है वेबसाइट बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, क्योंकि अभी से लगभग 5-10 दिन पहले से ही वेबसाइट बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही है। तो इस समय तो और ज़्यादा वेबसाइट पे लोड पड़ रहा है, तो बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दिया हुआ है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जो है प्रारंभिक अर्हता परीक्षा, जिसे हम पीईटी बोलते हैं, के लिए आवेदन की अंतिम तिथि आगे नहीं बढ़ाई जाएगी। आयोग ने अभ्यर्थियों को अपने आवेदन संबंधी कार्यवाही अंतिम तिथि 21 जून तक पूरा कर लेने की सलाह दी है। अब 15 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। UPSSSC समूह ग के रिक्त पदों की भर्ती, UPSSSC समूह ग के रिक्त पदों की भर्ती के लिए द्विस्तरीय प्रणाली लागू की है। इसके अंतर्गत किसी भी पद की भर्ती के लिए होने वाली मुख्य परीक्षा में पीईटी शामिल होना आवश्यक है। तो यहाँ पर कंफर्म है कि जो पीईटी एग्जाम क्वालिफाइड नहीं हो पाएगा वो मुख्य परीक्षा में जो है समूह ग के उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के उसके मेंस में जो है वो फॉर्म नहीं भर पाएगा और एग्जाम में नहीं भर पाएगा। फिर यहाँ है कि आयोग ने रिक्त पदों के लिए घोषित मुख्य परीक्षा मुख्य परीक्षा में पीईटी के लिए स्कोर के हिसाब से तय संख्या में अभ्यर्थियों को शामिल होने का मौका देगा। आयोग ने पहली बार पीईटी का आवेदन निकाला है। आयोग ने प्रारंभ में 30 से 35 लाख आवेदन का अनुमान लगाया था कि 30 से 35 लाख जो है वो आवेदन हो सकते हैं। तो ये था फ्रेंड्स ये आपका अपडेट। और जो कोई भी बता दें UPSSSC PET का अभी तक फॉर्म नहीं भर पाया है वो जाकर जो है वो फॉर्म भर ले, क्योंकि आज जो है वो लास्ट डेट है और आप नहीं भर पाएंगे तो बिल्कुल बोला गया है कि गवर्नमेंट लास्ट डेट नहीं बढ़ाएगी, तो हो सकता है नहीं, नहीं बढ़ाए या फिर कुछ चांस हो सकता है कि कहने के बाद भी बढ़ा दे। तो ये मौका है, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिन तक जो है लगभग लगभग एक महीने तक जो है ये फॉर्म भरने का डेट चला है। तो यहाँ पर ये है गवर्नमेंट का न्यूज़ है। तो जो कोई भी अभी तक नहीं भर पाया था वो ज़रूर जाकर आज जो है वो किसी तरीके से जो है आज भर ले, साइट ख़राब चले या फिर अच्छा चले, आपकी बार बार ट्राई करके जो है आप फॉर्म जो है वो भर लें। और फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही अपडेट था। जो कोई भी अपडेट होता है हम ज़रूर इस चैनल के माध्यम से लाएंगे, तो आप बिल्कुल मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर सकते हैं। फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye, all the best, thank you.